जी स्टुरेंट्स, अलिफ से रेलेटेड आपने वीडियो देखी, देखा अलिफ से कितने सारे अलफाज बनते हैं, अब हम अलिफ की प्रेक्टिस अपने एक्टिविडी पैक पर भी करते हैं, चलें आप सब अपना एक्टिविडी पैक पेश नमबर वन ओपन कीजिए, इस इस यूर एक्टिविडी पैक पेश नमबर वन, आप सब के एक्टिविडी पैक का पेश नमबर वन कुछ इस तरहां से है, प्रीज ओपन इट, काम स्टार्ट करने से पहले हमने आज की तारीख लिखनी है, क्या तारीख है आज, आपको पता है क्या तारीख है आज, नहीं आपने मामा पापा या ट्यूशन वारी चीचे से कहें कि वो आपको डेट यहां पर लिख के दें. आज की तारीख है जैसे के 25, अब 25 में उद्दू काउंटिंग में लिख रही हूँ. 25 and the month is 7th और year है 2020 उसके बाद आपने लिखना है अगर आप classwork कर रहे हैं तो हम लिखेंगे जमाद का काम the educators चलो campus के ऊपर लिखेंगे हम जमाद का काम और अगर आप घर में काम कर रहे हैं घर का काम कर रहे हैं तो आप इस पर घर का काम लिखेंगे ठीक है students जमाद का काम और उसके बाद आज का दिन लिखेंगे हम जो के है हफ़ता After completing the sketch आज का topic रेट करते हैं हम क्या अभी हमने पढ़ा था कौन सी वीडियो देखी हमने क्या था हमारा आज का topic अलेफ क्या था हमारा आज का topic अलेफ और अलेफ से क्या बनता है अलेफ आ अंगूर क्या बनता है अलेफ आ अंगूर अलेफ आ अंगूर ये देखी इतना बड़ा सा अंगूर बना हुआ है आपकी activity pack पर अच्छा है ना और अलेफ लिखना असान भी कितना है अभी हमने इंग्लिश में straight line सीखी है ना अलेफ बिल्कुल straight line के जैसा होता है जैसे straight line होती है अलेफ बिल्कुल वैसा ही होता है और अलेफ की अवास क्या होती है अ अलेफ अ अ अब हम अलेफ लिखना स्टार्ट करते हैं ये देखें आपके जो अंगूर बना है activity pack पर उसके अंदर हर अंगूर के दाने के अंदर दो छोटे छोटे dots लगे है आपने इन dots को उपर से नीचे join करना है एक straight line बनेगी और उस straight line को हम क्या कहेंगे अलेफ क्या कहेंगे अलेफ चले इसको करना स्टार्ट करते हैं बहुत असान काम है आज का from up to down एक सीधी line क्या लिखा अलेफ मैं ये काम black pointer से कर रही हूँ ताकि आपको ये easy d नजर आ सके लेकिन आप सब बच्चों ने अपना काम sharp pencil से करना है ओके students चले एक और अलेफ लिखते हैं हम starting dot से नीचे की तरफ सीधा बिलकुल सीधा अलेफ again right अलेफ उपर से नीचे हम लेके आएंगे अच्छा सा आहिस्ता से लिखेंगे प्यारा सा अलेफ क्या लिख रहे हैं हम stress अलेफ अलेफ से क्या क्या बनता है अलिफ आ अंगूर में तो हम अलिफ लिखी रहे हैं इसके इलावा अलिफ आ अंडा अलिफ आ अनार अलिफ आ अम्रूद, अलिफ आ अम्मी जान, अलिफ आ अब्बू जान और क्या क्या बनता है अलिफ से, इतने सारे अल्फाज बनते हैं अलिफ से, पता है आपको और अभी हम क्या लिख रहे हैं? अलेव, बिल्कुल सीधा, उपर से नीचे की तरफ, क्या लिख रहे हैं हम? अलेव, क्या लिख रहे हैं? अलेव, from up to down, क्या लिखा हमने? अलेव, एक स्ट्रेट लाइन, up to down is, अलेव, from up to down, उपर से, नीचे की तरफ, क्या लिखा हमने? अलेव, ये लिखें स्ट्रेट, कितना अच्छा प्यारा सा हमने या काम किया है आज का, आप सुपने भी अपना काम ऐसे ही करना है, अभी है आपने मेरे साथ कम्प्लीट किया है, एक्टिविटी पैक का पेश नमबर वन, एक्टिविटी पैक का पेश नमबर टू आपका हूमवर्ग है, वहाँ पर भी आपने ऐसे ही पिर्कुल सीधा अच्छा सा प्यारा सा अलिफ लिखने की कोशिश करनी है, ओके स्टुडेंट्स,